सात्य शिर्यकाल फ्रेंड साड़ी आज दी कहाणी है एक सची कटना है एह दलीब कोटवाना जी दी रचना है बीर इंदर जीसनु असी सारे वीरा आख दे बंगला देश दी लडाई विच गिया होया सी मा विद्वा मादा एकला पोत बीजी लई बहुत अखा वेला सी ओ सारा वेला पाठ करके अरदासा करदे रहने राबनु तेवं दे सुखना सुख दे वीरे दी खैर मागदे रहने पंजा पैना दा कला प्रा आसी मैं सब तो वड़ी सी बापुजी दी मौत तो मगरो मैं ही उसनु बहुत संबाल ले आसी क्योंकि बीजी पहला बहुत मार हो गय सान मगरो साब कुझ शाड़ शड़ा के रब वाले पासे लाग गय सान मेरे नाल वीरे दा मोदा रिष्टा जहा हो गया कि उस दे दूर बैठे वी मैंनो खबर सूरत रहन दी कदी हो बमार हुन दा मैं पहुंच जान दी ताँ हो हिरान हुन दा कि मैंनो कि मैं पता लाग जानता है बीजी उसनो फोज वीच नहीं सी जान देना चोहन दे पर ओ जिद करके चलिया गया साननो एक तसली सी कि उस नाल उस दी पल्टन वेच उस दे प्रामा वरगा मेजर गुर्दीप सी कई वारी वीरा कार फोन करनो जाँ खत लिखनो खोँज जानदा ता मैं गुर्दीप नो पोथ दी वीरे दा की हाल है बंगला देश दी लड़ाई जोरांते सी दसा दिना तो वीरे दा कोई पता नहीं सी लग रहा किसे तार दा किसे खात दा कोई जवाब नहीं सी आ रहा बीजी पाठ ता कर्दे ही सन होनवेच वेच रोवी पैंदे सन ओहो सोच दे सन कर कोई होर बंदा हुंदा था मैं पता लेंड पेज दिन दी ती माड़ा कार है शाड के मैं आप भी नहीं जा सकती फिर एक दिन खबर आई कि लड़ाई खत्म हो गई है सार्या ने सुख दा सालिया तीसरे देन ही वीरा ते गुर्दीप पट्याले पहुँच गए बीजी ने राब दा लाख शुकर कीता चा पींद्या मैं वीरे यते गुर्दीप नू दस्या की मैंनू एक रात सुफना आया सी की वीरा किद्रे खो गया है मैं उच्ची उच्ची रो के हाक का मारिया मैं बड़ी डार गई सी फिर निका जिया वीरा एक द्रख्त तों बोल लिया पैंजी क्यों लाबदे फिर देओ मैं इथे द्रख्त उपर बैठा हा ते हुआ सप्या मेरी जाग गोल गई ता सुफना जाद मैंनू जाद सी मैंनू आज वी ओदे खो जान दी कबरा हट सी गुर्दीप बोल लिया कमाल है पैंजी तहानू कीद सी अगे रात वेले लडाई थाम जान दी हुंदी सी पार उस दिन रात तक चाल दी रही साड़े आले दवाले लाच्छाई लाच्छासान मैं ते वीरा पाज के एक द्रख्त उत्ते चाड़ के मैं वीरे नू आख्या की वीरे मरी ना नहीं ता पैंजी नू मैं की जवाब देवागा मैं हरान हो के गरदीप दी गाल सोन रही सी इस्तों मगरों वीरा दसन लगया एक होर गाल होई लडाई बड़ी कमसा आन दी हो रही सी अगा वादे वादे दोहा पासियां दे फावजी आपोवेच पिडन तक आन पहुंचे बिलकुर मेरे एन सामने जेडा पाकस्तानी बंदा पस्तावल चलाउन चल लगया सी अचानक उसने पस्तावल हेठों हेठा कार लिया उस दा तियान मेरी जेब ते लगये कैप्टन बी एस टिवाणा वाडे फीते उत्ते सी उसे विले मैं उस दे वल ते आनल वेख्या उस दी जेब उपर ले फीते उते करनल एस टिवाणा लिख्या होया सी मैं अपनी एके संताली राइफल दा मुहेठा कार लिया ओ एन मेरे नेडे आ गया उस दे पैरा विच गोड़ी वज्जी होई सी जिस करके उस दा बूट फट गया सी ते पैर विचों लहू वग रेहा सी मैं अपने बूट खोल के उस वल कर दिया आख्या सर तुसी इह पालो नाल ही अपनी जेब विचोर माल कड़ के दित्ता अति आख्या कि इस नूँ कोट के जखम ते बानलो उसने रुमा अलबान लेया ते बूट पाले इस वेले तक लड़ाई थाम गई ते फोजी अपने अपने टकाणियाँ वाल मोड रहे सान उसने अपना पिस्टल में नू दिन दिया आख्या कि इह तू राखले सर तहान नू लोड पवेगी मैं आख्या सी करनल ने किहा सी कि कोई नहीं एह तू निशाननी राखले अपा कदे फिर अमन वेले मिलांगे फिर पैन जी वीरे दी सी यो वलो एक्स्प्लेनेशन होई कि तू दुश्मन नू बूट क्यों दिते ते वीरे ने पोले पा आख्या सी कि ओह दे नाल मेरी कादी दुश्मनी सी गुर्दी इपने दस्या आज जदो वीरा नहीं रहा अते ओह करनल एया सटवाना वी नहीं रहा ता एह दोख वी लागदा है कि अमन वेले मिलन दी इच्छा ना सिर्फ दो टिमानिया दी सी ना सिर्फ दो फवजिया दी सी सगों दोवा मुलका दे लोका दी सी अते है वी जे लड़ाई कोई वी नहीं चौंदा फिर लहुंदिया क्योंने भीजी ने पुछ्या लड़ाईया सरकारा करवंदिया ने क्योंकि ओना दे पोत ना लड़ाईया वेच जान दे ने ना लड़ाईया वेच मार दे ने मेरा जवाब सी एग अल मैं पाकस्तानी लेख का अफजल तो सीफ नू वी दसी सी थैंक यू प्लीज स्ट्राइब मैं चैनल फर मोर वीडियोस प्लीज लाइब और शेर